जय हिंद दोस्तों, welcome back to Army Boy YouTube channel. तो आज की सेशन आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आज हम डिस्कस करेंगे जीके मिक्सिंग प्रश्नों का मॉक टेस्ट, जिसमें हम टॉप ट्वेंटी प्रश्नों का टेस्ट लगाएंगे। पॉलिटी की एक क्लास होगी, पॉलिटी की क्लास नंबर एक रहेगी आपके लिए। और क्वेश्चन की संख्या आपको बता बीस है, टारगेट रहेगा अठारह क्वेश्चन का। थोड़े हार्ड लेवल के क्वेश्चन आपको ऐड करे रहेंगे, तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। पंद्रह क्वेश्चन भी आपके सही रहते हैं, तो आपकी तैयारी अच्छी चली हुई है। सभी क्वेश्चन आपको हिंदी और ऑल इंग्लिश लैंग्वेज में मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। और अब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। क्वेश्चन है, किस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जाना जाता है? इनमें से किस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड के नाम से जाना जाता है? Which act is now as Montagu Chelmsford reform? Option आपके भारत स्वतंत्र अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस, इंडियन इंडिपेंडेंट एक्ट उन्नीस सौ सैंतालीस, भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस। अब ध्यान से सुनना, पीट्स इंडिया एक्ट सतारह सौ चौरासी, पीट्स इंडिया एक्ट सतारह सौ चौरासी, चार्ट्स एक्ट, ठीक है, चार्ट्स एक्ट अठारह सौ तेरह। तो किस अधिनियम को या फिर किस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड के नाम से भी जाना जाता है? क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड के नाम से जो है भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट नाइनटीन नाइंटी के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने, भारत की संविधान सभा को गठित करने का अधिकार का आधार क्या था? भारत के संविधान को गठित करने का आधार क्या था? ऑप्शन आपके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रस्ताव, कैबिनेट मिशन प्लान उन्नीस सौ चालीस, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर राज्य विधानमंडल के प्रस्ताव। तो जो विधानसभा है इसे गठित, जिसे माफ करें, इसे गठित करने का आधार क्या था? क्या था? कैबिनेट मिशन, ठीक है, कैबिनेट मिशन प्लान उन्नीस सौ चालीस। ऑप्शन नंबर बीस का राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने, सन उन्नीस सौ छत्तीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन की मांग किस अधिवेशन में रखी गई थी? यह क्वेश्चन आपको पता है, मुझे पता है, इंपॉर्टेंट है, तो क्वेश्चन को नोट कर लें, कहीं भी आप कर सकते हो।
तो जल्दी से बताइए, सोलह सौ माफ करें 1936 में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था ये कहां पर हुआ था? जहां पर किसकी मांग की गई थी? संविधान सभा, ठीक है, संविधान सभा को गठित करने की मांग करी गई थी। कानपुर, मुंबई, फैजपुर या फिर लाहौर। तो राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए इसका, ऑप्शन नंबर बी, माफ करें, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा फैजपुर। यहां से एक सिंपल क्वेश्चन आपका पूछता हूं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहां पर हुआ था, ये आपको बताना है। और दूसरा क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है, पहला अधिवेशन कौन से सन में हुआ था? जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। ये दोनों क्वेश्चन आपके जीडी ट्रेड में पूछे प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर चार, भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब हुई थी? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब हुई थी? When was Constitution Assembly of India establish? 10 जून 1946, 10 दिसंबर 1900 कितना 1946, उन्नीस छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास या फिर 26 दिसंबर 1904। तो भारत का संविधान जो है इसकी स्थापना कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। कब? 9 दिसंबर 1946 को भारत के संविधान की स्थापना हुई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहां पर हुआ था? संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन जो है कौन से स्थान पर हुआ था? Where was the first session of the in Constitution Assembly held? Mumbai, ठीक है, मुंबई, कोलकाता, लाहौर या फिर क्या दिल्ली। मुंबई, कोलकाता, लाहौर या फिर दिल्ली, कहां पर पहला अधिवेशन हुआ था संविधान सभा का? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? Who was the temporary president of the Constitution Assembly? संविधान सभा के पहले अध्यक्ष या फिर अस्थायी अध्यक्ष कौन चुने गए थे? भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सच्चिदानंद सिन्हा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको पता है 9 दिसंबर 1946 को संविधान की स्थापना हुई थी, तो इसी दिन जो है किसे चुना जाएगा? इसी दिन चुना जाएगा किसे? अस्थायी अध्यक्ष को। तो कौन चुने गए थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को चुना गया था अस्थायी अध्यक्ष। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे? Who was the permanent president of the Constitution Assembly?
तो इन्हें चुना कब गया था? तो इन्हें चुना गया था 11 दिसंबर, ये भी याद डेट याद रखनी है, 11 दिसंबर 1940 को किसे चुना गया था? स्थायी अध्यक्ष को चुना गया था, यानी परमानेंट जो, ठीक है, परमानेंट जो प्रेसिडेंट होते हैं उन्हें चुना गया था 11 दिसंबर 1940 को। और कौन थे? ये थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। क्वेश्चन नंबर 8 आपके सामने, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? Most important question, who was the constitutional adviser of the constitution adviser of constituent assembly? Sharat Chandra Bose, इनमें से कोई नहीं, रफीक अहमद वनेगर या फिर नरसिंह राव। तो जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संवैधानिक सलाहकार कौन थे? नरसिंह राव। नरसिंह राव इसका राइट आंसर रहेगा option number D. Question number 9, संविधान सभा में प्रारूप समिति की नियुक्ति कब की गई थी? संविधान सभा में प्रारूप समिति की नियुक्ति कब की गई थी? ऑप्शन आपके छब उनतीस अप्रैल उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस, ग्यारह जून उन्नीस सौ सैंतालीस, ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ कितना उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर सोलह दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो संविधान सभा में प्रारूप समिति की नियुक्ति जो है कब की गई थी? उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को की गई थी। ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 10 है, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? Who was the chairman of the drafting committee of the constituent assembly of India? Rajendra Prasad, Jawaharlal Nehru, doctor Bhimrao Ambedkar या फिर पुरुषोत्तम दास टंडन। राइट आंसर क्या रहेगा? तो जब भी आपसे पूछे कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 11, संविधान सभा में प्रारूप समिति के सदस्यों की संख्या कितनी है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और जितने भी सदस्य हैं उन सभी के आपको नाम याद होने चाहिए। यहां से क्वेश्चन पूछ सकता है इनमें से कौन सा आपका प्रारूप समिति का अध्यक्ष नहीं था। तो चलिए आपके लिए एक और क्वेश्चन होमवर्क रह गया। तो सा, सात इसके टोटल कितने थे? इसमें ड्राफ्टिंग कमेटी में जो टोटल मेंबर आपके सात थे, ये सात कौन कौन से व्यक्ति थे? कमेंट बॉक्स में आपको होमवर्क क्वेश्चन रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष नहीं थे? तो यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है एसएससी जीडी में, रेलवे में और इंडियन आर्मी में मैक्सिमम चांस है पूछा जाएगा। Who among the following is not chairman of the drafting committee of constitution assembly of India? Gopalachari, Alladi Krishna Swami, Bhimrao Ambedkar, doctor Rajendra Prasad. तो राइट आंसर क्या रहेगा? अगर पूछे प्रारूप समिति के अध्यक्ष नहीं थे तो राइट आंसर रहेगा भीमराव, माफ करें, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसका राइट आंसर रहेगा, क्योंकि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे स्थायी अध्यक्ष थे किसके? संविधान सभा के। संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे और इनका ड्राफ्टिंग कमेटी से कोई लेना देना नहीं था। क्वेश्चन नंबर तेरह, संविधान सभा में प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। प्रारूप समिति में प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने पारित या फिर किसने रखा था? अंबेडकर, वी एन राव, महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो बिल्कुल से आपने आंसर दिया है option number D, Pandit Jawaharlal Nehru द्वारा जो है संविधान सभा में प्रस्तावना का प्रस्ताव रखा गया था। क्वेश्चन नंबर चौदह, भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा को कब अंगीकार किया था? जो आपका राष्ट्रीय ध्वज है इसे जो है संविधान सभा ने कब अपनाया था? पच्चीस माफ करें, तेईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, तेरह दिसंबर सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। तो जब भी राष्ट्रीय ध्वज की बात की जाए तो इसे अपनाया गया था बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप में किस दिन पारित किया? संविधान सभा ने संविधान को अंतिम रूप में, याद रखें अंतिम रूप में किस दिन पारित किया था? ऑप्शन आपके सामने पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस, पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास या फिर छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो ये क्वेश्चन थोड़े डिफरेंट पूछे जाते हैं और इसका राइट आंसर रहेगा अंतिम रूप, ठीक है, अंतिम रूप से किस दिन पारित किया गया था? तो छब्बीस नवंबर, ठीक है, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसके अंतिम रूप में पारित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सोलह, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप में पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और कितनी अनुसूचियां थी? यानी संविधान की जब गठन हुआ था उस समय संविधान के कितनी अनुच्छेद, आर्टिकल और इसकी कितने शेड्यूल यानी कॉन्स्टिट्यूशन हम आपके अनुसूचियां आपकी थी। तीन सौ पचहत्तर अनुच्छेद सात अनुसूचियां, तीन सौ सतासी अनुच्छेद सात अनुसूचियां, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद आठ अनुसूचियां या फिर तीन सौ पचानवे अनुच्छेद दस सूचियां। तो राइट आंसर क्या रहेगा? तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, तीन सौ पैंसठ, माफ करें तीन सौ पचानवे, थ्री नाइन फाइव आर्टिकल और आठ शेड्यूल थे आपके संविधान के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपूर्ण भारतीय संविधान के निर्माण में संविधान सभा को कितना समय लगा था? यह क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के पूछा हुआ है। यहाँ क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि संविधान को बनने में टोटल कितना समय लगा था? दो वर्ष सात महीने तेईस दिन, दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन, दो वर्ष ग्यारह महीने चौदह दिन, दो वर्ष ग्यारह महीने तेईस दिन। तो राइट आंसर क्या रहेगा? दो ग्यारह अठारह। क्या? दो ग्यारह अठारह, दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन। क्वेश्चन नंबर अठारह, भारत के संविधान का निर्माण किसने, माफ करें, भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? यहाँ पूछा हुआ है कि भारत के संविधान का पिता किसे कहा जाता है? महात्मा गांधी, भीमराव अंबेडकर, पंडित जवाहरलाल नेहरू या फिर वी एन राव। तो राइट आंसर क्या रहेगा? भीमराव अंबेडकर इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भारत का संविधान पूर्ण रूप से कब लागू हुआ था? भारत के संविधान को पूर्ण रूप से किस दिन पारित या फिर किस दिन लागू किया गया था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ बावन को, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस को या फिर छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो राइट आंसर क्या रहेगा? पूर्ण रूप से कॉन्स्टिट्यूशन को कब लागू किया गया था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया था। तो छब्बीस जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है, यह कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बीस आपका लास्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा की व्याख्या प्रदान की गई है? यानी कौन से भारत के संविधान को या कौन से अंग को जो है भारत के संविधान की आत्मा कहा जाता है? प्रस्तावना को, मौलिक अधिकारों को, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को या फिर संविधान के सभी अनुच्छेदों को। संविधान के सभी अनुच्छेदों को। तो क्या कहा जाता है? आत्मा का संज्ञा किसे दी गई है? प्रस्तावना को जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की आत्मा की संज्ञा दी गई है। चलिए दोस्तों जल्दी से बताइए बीस में से आपके कितने सही थे। जितना भी स्कोर आपका होता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और साथ में आप जो है टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं कोई शानदार वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखिए।